साथियों, बॉलीवुड के बेहतरीन कलाकार Anupam Kher की नई फिल्म रिलीज हो चुकी है। वेब फिल्म है। आ, मैंने ट्रेलर देखा था, सोचा था कि इस फिल्म को देखेंगे और आप तक रिव्यू भी पहुंचाएंगे, तो मैंने देख लिया है। फिल्म का नाम है the signature. निर्देशक हैं गजेंद्र अहिरे, जो कि एक national award winning film director हैं। प्रोड्यूसर हैं केसी बोकाडिया। महिमा चौधरी की यह कम बैक फिल्म हम कह सकते हैं, जो कि मराठी फिल्म Anumati पर आधारित है। या कहानी है Anupam Kher की, जिसकी पत्नी हॉस्पिटल में है, और यह कहानी जैसा कि टाइटल से समझ आ रहा है, एक हस्ताक्षर की, एक signature की, एक अनुमति की ये कहानी है। अपनी पत्नी के इलाज में Anupam Kher अपना सब कुछ लगा देते हैं, अपना सारा पैसा तो खो देते हैं, समय भी वहाँ पर उनका बहुत सारा चला जाता है। तो यह कहीं ना कहीं उन लोग इस फिल्म से काफ़ी कनेक्ट कर पाएंगे जो अपने करीबियों को हॉस्पिटल में आ, मरते हुए देख रहे थे, या जब वे भर्ती थे तब वो लोग हॉस्पिटल के चक्कर काट रहे थे, हॉस्पिटल वाले के इशारों पर उनको बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ रही थी और पैसे उनके जा रहे थे। तो वो लोग कहीं ना कहीं इस फिल्म से कनेक्ट करेंगे। और Anupam Kher वैसे तो बहुत ही अच्छे एक्टर हैं, लेकिन इस फिल्म में उनके सीन वैसे नहीं लग रहे थे जैसे लगने चाहिए। जैसे कि हॉस्पिटल के एक सीन में अनुपम और उनके बेटे के बीच बातचीत वाला जो सीन है वह नेचुरल नहीं लग रहा होता है। वह ऐसा लगता है जैसे दोनों किरदार बात नहीं कर रहे हों, बल्कि सिर्फ अपने अपने संवाद कह रहे हों, और वो भी रंगमंच वाले अंदाज में। यानी कि फिल्म की जो एक नेचुरल वाइब रहती है, नेचुरल एक्टिंग रहती है, वो यहाँ पर मिस थी, जो कि काफ़ी ज़रूरत इस फिल्म में वैसे संवादों की थी, वैसे एक्टिंग की थी। महिमा चौधरी का भी काम ठीक ठाक लग रहा है, वैसे उनका रोल बहुत ही छोटा है और जैसा भी है ठीक ठाक लगता है। अनु कपूर हैं, नीला कुलकर्णी के साथ दो सीन के लिए Ranveer Shorey भी आए हैं दो सीन के लिए, और जब वे आते हैं तो स्क्रीन पर एक अलग सी चमक आती है, क्योंकि वे एकदम एनर्जी लेकर के फिल्म में आते हैं और उनकी जो एनर्जी है देखते ही बनती है। बहुत ही शानदार उनका काम लगता है। बात करें बहुत ही काम मज़ेदार उनका लगता है। फिल्म में मनोज जोशी हैं और Sneha Paul भी हैं। Sneha Paul ने फिल्म में अनुपम की बहू का किरदार निभाया है, जो हॉस्पिटल में अपनी सास का देख रेख करने के लिए आती हैं। उनका काम भी ठीक ठाक लगता है। सबसे बेकार एक्टिंग मुझे उनकी लगी जिन्होंने Anupam Kher के बेटे का किरदार निभाया है, क्योंकि उनकी एक्टिंग बिल्कुल भी नेचुरल नहीं लगती, बिल्कुल ही फेक लग रहा होता है। तो वैसे फिल्म काफ़ी हार्ट टचिंग है, इमोशनल है, लेकिन इसे बिल्कुल से देख सकते हैं और इमोशनल फिल्म है। यह एक स्लो फिल्म तो है जो जीवन की सच्चाई दिखाती है। महिमा चौधरी का एक संवाद है कि ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, जैसे स्विच ऑफ करने से लाइट चली जाती है वैसे ही ज़िंदगी भी मानो एक सेकंड में चली जाती है, तो हर पल को जीना चाहिए। इसी संदेश के साथ इस फिल्म को आप देख सकते हैं। थोड़ी सी स्लो लगती है, कहीं जगह पर बोर भी कर सकती है, लेकिन एक अच्छी फिल्म है। पैटर्न भी थोड़ा सा अलग है, स्लो फिल्म है तो मैसेज भी है। आप देख सकते हैं और आप भी देख कर हमें बताएं कि आपको यहाँ कैसा लगा। और ऐसे ही खबरों के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मुलाकात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।